पारत और इंडियन के बीच फिलाद उसर टेस्ट मैक्स लॉट्स में खेला जा रहा है लेकिन इस वक्त एक बड़ी खबर हम आपको बताने वाले हैं उन्मुक चंद जी हाँ इनका नाम आपने जरूर सुना होगा 2012 का 2019 विलक परा था टीम को चैंपिन बनाया था टीम के कप्तान थे उन्होंने इंडियन क्रिकेट को अलविदा कहा दिया है रिटार्मेंट उन्होंने जो है क्रिकेट से ले ली है बहुत ज़ादा शॉकिंग ये जर्नी है उसको रिज्यूम कर सकते हैं इससे पहले हमने देखा था कि अन्डराइने टीम के ही विकेट कीपर 2012 जो विलकप टीम जीती थी उसमें भी जो है स्मिथ पटेल जो है वो विकेट कीपिंग कर रहे थे और वो भी अब यूए से शिफ्ट हो चुके है अल्रेडी वह तीम को रिप्रेजेंट किया अब धीरे धीरे अगर उन्हें पॉर्टिनटीज नहीं मिलती हैं तो वो देश छोड़ रहे हैं और देश छोड़ने के बाद वो दूसरी कंट्री में जाके जो है यानि युए से का अगर एक्जामपल ने रिपोर्ट के मुताबिक कहा जा रह थी इसके साथ अरवाजसान वाल्स को भी उन्होंने रिप्रेजेंट किया कुछ खास चाप नहीं छोड़ पाए अगर बात करें जाए आई पील की इसके लावा डॉमेस्ट्री क्रिकेट में भी ऑन एड आफ जो है हमेशा डेली टीम से रहे कभी मौका मिलता था तो इसे कै क्या सकते हैं कि उनकी जो एक सपना होता हर क्रिकेटर का जब वो अंडर 19 नेवल पर डिप्रेजेंट करता है टीम को तो जाहिर सी बात है वो भारत का भी सपना देखना चाहता है क्रिकेट खिलना चाहता है और डेली से ही उनमुक्चंद आते थे तो विराठ कोली के बाद पहरे कप्तान बने थे जिन्हों अंडर 19 में टीम को विश्व कप जिताया हूँ और इसके बाद काफी ज़्यादा डिसपॉंटिंग है क्यों यह मौका नहीं मिल पाया साथी साथ उनकी परफॉर्मिस की भी बात करें तो शायद अंडर 19 के बाद वो इतनी ज़्यादा अच्छी शुरुवात हो उनकी रिपोर्ट की मताबिक जरूर आप यह कह सकते हैं कि अमेरिका में ही वो अपने आगे की क्रिकेटिंग करियर को देखते हैं जरूर हम कहना चाहेंगे उन्मुक्चंद को उनके आगे आने वाले क्रिकेटिंग सफर के लिए फिलाल इजाजत दीजिए उन्मुक्चंद को लेकर आपका क्या कहना है जरूर आप हमें कॉमेंट सेक्षिन में पता सकते हैं